पांच तरह की होती है एलर्जी जाने इसके कारण, लख्षण और उप्चार आपने जीवन काल में लगभग हर व्यक्ति कभी न कभी एलर्जी की समस्या से ग्रस्थ होता है एलर्जी कभ उत्पन्न होती है जब सरीर किसी पदार्थ के प्रतिक्रिया व्यक्त करता है लापरवाही बरतने पर एलर्जी मामूली से पठिन समस्या बन सकती है वह पदार्थ जिसके कारण सरीर में प्रतिक्रिया होती है एलर्जन कहलाता है आईए जानते हैं एलर्जी के संदर्फ में कुछ महत्वपूर्ण जानकारिया टोपिक डेमेटाइटिस भी एलर्जी का एक प्राकार है जिसमें वच्चा में सुजन आ जाती है यह एलर्जी बच्चपन में ज्यादा होती है उम्र बढ़ने के साथ इसकी तीवरता कम हो जाती है ऐसे पहिचाने इस मर्ज के लक्षणों में दर्ध, खुजली, छाले पढ़ना, छाले फुटकर, पानी निकलना, जलन होना, मुह के कोनों का कटना बार-बारत वजा का संक्रमन आदी समस्याय उत्पन न हो सकती है प्रमुख कारण, एटोपिक, जमेटाइटिस के प्रमुख कारणों में परियावरन प्रदुशन, राशायनिक, प्रदुशन और धुम्रपान प्रमुख है मौझूदा फेशन के दोर में प्लास्टिक की चीजे वग कोस्मेटिक के प्रयोग जैसे नकली आपुशन, बिंदी, परफ्यूम, प्रावडर, साबून आदिका इस्तमाल बढ़ गया है इन पदातों के संपर्क में आने पर भी ऐलरजी हो सकती है यह है इलाज, त्वचा की नमी बढ़ाने वाले मरहम और खुजली कम करने वाली दवाओ का इस्तमाल किया जाता है एलर्जी से होने वाले संक्रमन के इलाज के लिए एंटिबायोटिक्स का भी इस्तमाल किया जा सकता है नाक की एलर्जी, एलर्जी का साइनाटिस या नाक की एलर्जी विसेश रूप से पराक करणों के कारण मोसम बदलने के दोरान होती है इससे नाक के वायू मार्ग में सुजन आ जाती है और छी के नाक में खुजली वा पानी और नाक बंद हो जाना जैसे लक्षन प्रकट होते है एलर्जी की वज़े से साइनस में सुजन आ जाती है जिससे हम साइनूसाइटिस कहते है बच्चों में एलर्जी की परिशानी यदि लंबे समय तक बनी रहती है तो कान बहना, नाक बहना, कम सुनना बहरापन जैसी परिशानिया भी हो सकती है हमारे सरीर की सरन रचना के इसाब से ना कान और गला आपस में किसी ना किसी माध्यम से चुड़े होते हैं इसलिए इसमें से किसी में भी संक्रमन होने या सुजन आने पर सभी पर असर होता है दमा, दमा यह मर्ज भी अधिकतर एलर्जी के कारण होता है दमा में व्यक्ति की सांस की नलिया, ब्रणकाई, पैदा इसी रूप से अती सम्मेदन सिल होती है एलर्जिक के तत्वों के संपर्ख में आने पर इसमें सुजन वसिकुडन आ जाती है जिससे व्यक्तिकी सांस फुलने लगती है वायू प्रदशन, धूल, धुवा, गर्दा, सिलन, वपरागकन, एलर्जिक पन्न होने के प्रमुख कारण है जो दमा अस्थमा को बढ़ावा देते हैं दमा रोगियों के प्रमुख लक्षन, छीक या खासी आना, सास फुलना, सीने में दर्द और गले से एक असा माने आवाज आना दमा के प्रमुख लक्षन है इस मर्च के निदान के लिए फेफडे की कारेक्षमता की जाच, पल्मोनरी फंक्षन टेस्ट किया जाता है जिसका उपचार डॉक्टर की सलहा से इनहिलर चिकित्सा लेना है एलर्जिक कंजक्टिवाइटीस आखों में होने वाली एलर्जिक को एलर्जिक कंजक्टिवाइटीस भी कहते हैं यहां स्थिति तब उत्पन होती है जब एलर्जन आखों की उपरी सथा पर इस्थिति जिल्ली कंजक्टिवा को प्रभावित करती है इस एलर्जी के लक्षनों में आखों से पानी आना, खुजली होना, आखों में लाली, मा, सुजन और जख्म होने को शामिल किया जाता है दवाओ से एलर्जी दवाओं से एलर्जी बहुत व्यापक है पर यह हर व्यक्ति के सरीर पर इसके अलग-अलग असर देखने को मिल सकते हैं किसी व्यक्ति के सरीर पर चकते और खुजली हो सकती है वहीं हो सकता है दूसरे को कोई दिक्कत ना हो दवाउ के प्रती एलर्जी ज्यादा देखी जाती है जैसे एंटिबायोटिक्स और पैनकिलर्स आदिके इस्तमाल करने पर घद्य एलर्जी इस तरह की इलाज दवाओ का सही वन्यमित प्रयोग करना चाहिए कहीं प्रकार की दवाय एलर्जी की प्रतिक्रिया को रोकने के लिए प्रयोग की जाती हैं इम्यून थेरिपी से भी इलाज किया जाता है ऐसे करें बचाओ बाल दूपसुगों के बाल धूल के करण आदी से बचाओ और भी में एलर्जी होती है उससे बचना चाहिए है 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 कि अगरे के है